इनका प्रश्न है कि कई बार जब आप ध्यान में बैठे होते हैं और विचार आ जाता है और आप अपने आप को उस समय स्मरण करा रहे हैं कि मुझे विचार नहीं करना, परंतु फिर भी विचार जो है वो आ जाता है और जितना आप उससे दूर होने की कोशिश करते हैं उतना ही वो विचार जो है हावी हो जाता है। ऐसी परिस्थिति में मनुष्य या साधक क्या कर सकता है? मुझे एक छोटी सी कथा याद आ गई। कहते हैं एक बार एक चाबी थी, जैसे ताले में चाबी लगती है, और एक हथौड़ा था, और हथौड़े ने चाबी से कहा कि मेरे पास देखो इतना बल है, इतना वजन है, इतना दम है, यदि कोई ताला बंद होता है तो मुझे उस पर भयंकर चोट करनी पड़ती है, इतना दम लगता है, फिर भी वो ताला खुलता नहीं, टूट जाता है, या ऐसा खुलता है कि दोबारा बंद होने लायक नहीं रहता। परंतु तुम छोटी सी हो, तुम कैसे एक ताले को खोल देती हो? लगता नहीं कि तुम जो ताले को खोल रही हो उसमें कोई दम लग रहा है। तो चाबी ने कहा, देखो तुम प्रहार करते हो। हथौड़े से कहा, तुम मात्र एक बाहरी सतह पर जोर से प्रहार कर रहे हो, इस आशा में कि मैं प्रहार करता रहूंगा, करता रहूंगा और चोट जो है भीतर तक पहुंचेगी, ताकि एक ऐसा क्षण आए कि ताला बोले बस मेरी बस होगी, लो मैं खुल गया। परंतु मैं तो ताले के हृदय तक चली जाती हूं, धीरे से, धीमे से, प्रेम से। चाबी को जोर जबरदस्ती से कभी नहीं डाल सकते, कभी देख लेना। चाबी डालनी है तो प्रेम से ही, अगर उसकी जगह है तो चाबी चली जाएगी, जगह नहीं है तो चाबी नहीं जाएगी। तो मैं प्रेम से जाती हूँ, उस ताले से वार्तालाप करती हूँ, उससे निवेदन करती हूँ प्रेम से, तो वो ताला खुल जाता है। इतना ही नहीं, हर बार जाती हूँ, हर बार वो ताला खुल जाता है।
तो जब मन किसी व्यथा से ग्रसित या विचार से ग्रसित हो, बाहर से जोर जोर से प्रहार करने से कुछ नहीं होगा। हीन भावना लाने से कि बुरा लगने से, अरे मैं ध्यान करने बैठा हूं और ये विचार नहीं हट रहे, वो हथौड़े का एक वार है कि चुप कर मन, मैं ध्यान कर रहा हूं, क्या तुझे पता नहीं, वो हथौड़े का दूसरा वार है। तुम किसी काम के नहीं मन, तुम नालायक हो, तुम मेरी सुनते नहीं, वो हथौड़े का तीसरा वार है। फिर वो कर लो, करके दिखा लो ध्यान। फिर मन बोलता है लोग करके देख लो ध्यान, मुझसे ज्यादा बलवान हो ना, लो बैठ के देख लो स्थिर होकर। परंतु वही मन से मनुष्य निवेदन कर सके, उस तक पहुंच सके कि देखो मेरे मन, जो तुम कह रहे हो वो गलत नहीं है, पर मुझे सिर्फ दस मिनट दे दो अभी के लिए, अभी दस मिनट दे दो, बाद में हम पूरा कोलाहल मचा देंगे यहां पर, बाद में जो कहोगे मैं सुन लूंगा। ठीक यही ये, ये बात है संबंध होने की मन के साथ एक, जिस, जिसका स्वयं की आत्मा के साथ, मन के साथ ऐसा संबंध जो है स्थापित हो जाता है, उस व्यक्ति को अपने को, अपने मन को स्वयं के अनुरूप चलाने में कोई परेशानी नहीं होती। और ठीक यही संबंध मनुष्य का दूसरे लोगों से होता है। यदि किसी से कुछ करवाना है तो हथौड़े का वार करके नहीं करवा सकते, आवाज आ जाएगी उससे। हथौड़े का एक वार हुआ, भयंकर आवाज आएगी, अपने कान भी दुखेंगे, हथौड़े को भी दुख है और ताले को भी दुख है। पर यही यदि प्रेम से उस व्यक्ति के हृदय के अंदर एक जगह बना ली जाए तो वो कुछ भी कर देगा। ठीक ऐसे ही जब विचार आ जाए तो व्याकुल होने की आवश्यकता नहीं है, घबराने की जरूरत नहीं है, कोई बात नहीं, मन से वार्तालाप करना सीखना होगा। मन से मनुष्य को बात करनी आनी चाहिए तो ही मन का उद्वेग जो है वो एक इच्छा रूपी वेग में परिवर्तित होता है। अन्यथा वो वही है कि पानी इस ओर बह रहा है और आपको तैरना इस ओर है। तैर तो लोगे पर बहुत दम चाहिए।
वही कुछ ऐसी युक्ति लगाई जा सके कि मन ही उल्टा बहना शुरू हो जाए जिस तरफ हम चाहते हैं। तो उसके लिए मन को हर समय लताड़ नहीं सकते, हर समय मन पे एक फंदा नहीं कस के रख सकते कि हर समय मन आप ही की सुने, हर समय हम मन जो करना चाहता है उसको वो ना करने दे, जैसा कि अक्सर माँ बाप छोटे बच्चे के साथ करते हैं। कुछ भी उसको कहना है, मांगना है, करना है, पहले ही ना तैयार है, फिर वो रोएगा, धोएगा, कलेश डालेगा तो माँ बाप हाँ बोलेंगे। यदि विचार आ गया, उसके दो या तीन मूल कारण हैं। पहला, बहुत जोर लगा रहे हैं उस समय ध्यान में कि विचार ना आए, थम जाओ, रुक जाओ, ध्यान बंद कर दो। दूसरा, उस समय एकाग्रता जो है जा चुकी है और बस पाप कटाने मनुष्य अपने ध्यान में बैठा है कि संकल्प लिया है आधे घंटे का, जैसे तैसे निकाल लूं। ऐसा करने की आवश्यकता नहीं है। रुक जाए मनुष्य, साधक उस समय रुक जाए, क्योंकि धीरे धीरे मन को जो है रंगना होगा। जिस कपड़े पे वो मावा होता है ना, स्टार्च, बहुत लगा हो, उसको यदि रंगीन पानी में डालेंगे तो रंग पकड़ता नहीं। पहले उसको पानी में डूबे रहना होगा बहुत देर तक, उसकी जो सख्त, जो सख्ताई है उसको निकलना होगा, उसका जो एक कड़कपन है उसको निकलना होगा। फिर वो धीरे धीरे नरम होगा, धीरे धीरे फिर वो रंग वाले पानी को पकड़ेगा, फिर उस पानी में, वो रंगीन पानी में डूबा रहेगा, जितने अधिक देर तक उतना गहरा उस पर रंग चढ़ेगा। पर अगर सदा सदा के लिए उस कपड़े को उस पानी में छोड़ दिया तो कपड़ा गल जाएगा। तो कितनी देर तक उस रंग में रहना है और कब ठीक समय पर गलने से पहले उस पानी से बाहर आ जाना है, इतना ही कार्य होता है गुरु का। डूबना तो साधक को खुद ही है उस जल में। तो जब ध्यान लगाने बैठो थोड़े समय के लिए, ऐसा नहीं कि हमको करते हुए चार साल हो जाएं और पाँच साल हो जाएं और हम बोलें मुझे तो ध्यान करते हुए पाँच साल हो गए इसलिए मैं तो दो घंटे ही बैठूंगा। उसके कोई मायने नहीं है, पाँच वर्ष के कोई मायने नहीं है, घंटे कितने हुए हैं।
पांच वर्ष तो बीत ही जाएंगे। यदि पांच वर्ष में प्रतिदिन दो ही, मतलब मान लीजिए बीस ही मिनट बैठे या आधा ही घंटा बैठे, तो कहने के पांच वर्ष हैं, घंटे तो कुछ भी नहीं हुए। यदि पांच वर्ष में मान लीजिए अठारह सौ पच्चीस दिन हैं, I don't know कितने होते हैं, but let's say for argument sake एक लीप ईयर का आप लगा लीजिए, चलो, और हम उसमें हर रोज़ आधा ही घंटा बैठे तो एक हज़ार घंटा भी नहीं हुआ। एक मैंने कहीं पढ़ा था बचपन में, एक व्यक्ति एक दुकान पर एक बनियान लेने जाता है, ग्राहक होता है, बनियान खरीद लेता है, तो उससे बोलता है जो दुकानदार है कि अच्छी क्वालिटी की है ना ये, उसने कहा इतनी अच्छी आपको कभी शिकायत नहीं आएगी। तो डाल लेता उस बनियान को, एक वर्ष तक बदलता नहीं। ऐसे भी लोग होते हैं वैसे, एक वर्ष तक बदलता नहीं, रोज वही बनियान डाली है, बीवी बच्चे सब उसको छोड़ के चले जाते हैं, पर बनियान से उसको प्रेम होता है। एक वर्ष तक वो बदलता नहीं। एक वर्ष के बाद जब धोने के लिए डालता है तो फट जाती है, बड़ा क्रोधित हो जाता है, भागा जाता है दुकानदार के पास, अरे ये कैसी बनियान बेची है, पहली ही धो में फट गई है, तो एक ही धो डाला और फट गई, आप कह रहे थे बड़ी श्रेष्ठ क्वालिटी की बनियान है ये तो। तो पांच वर्ष का अंतराल कुछ नहीं, यदि उसमें वही एक बनियान डाली हुई है तो पहली बार जब ढंग से ध्यान लगाने बैठेंगे उसी समय फट जाएगी। मतलब है कि हम कितनी क्वालिटी से उस ध्यान को लगा रहे हैं। शुरू में ओनली क्वालिटी मैटर्स, जैसे जैसे बढ़ते हैं क्वालिटी एंड quantity, गुणवत्ता और प्रमाण, फिर दोनों के मायने हैं। जैसे मान लीजिए अगर मैं पियानो सीख रहा हूं तो my teacher will tell me play the piece very slowly, don't worry about the speed, जल्दी से तेजी से टेम्पो में प्ले कर लें, don't worry about that. बस उसको धीरे धीरे first get the fingering right, get the dynamics right, get the articulation right, पहले उसको ढंग से कर लिया जाए, फिर जब अभ्यास होगा उंगलियां अपने आप वैसे ही चलेंगी।
तो ठीक उसी प्रकार पहले एकदम बिना quality को कॉम्प्रोमाइज किए हुए, एकदम ध्यान की प्रक्रिया को जिसको बोलते हैं ना नेल डाउन, एकदम एब्सोल्युटली नेल डाउन कर लेना चाहिए। किसी भी चीज में, किसी भी प्रकार की sadhana हो, चाहे भक्ति की हो, चाहे ध्यान की हो, चाहे ज्ञान की हो, चाहे कर्म की हो, एक्सीलेंस जो होती है ना, absolute obsession for excellence, not just passion, उस चरम सीमा तक, उस पराकाष्ठा पर, एक उस श्रेष्ठता पर या उस श्रेष्ठता के साथ किसी भी कार्य को करेंगे तो धीरे धीरे वो आदत बन जाएगी। यदि मन में विचार चले आ रहे हैं और हम जिद से बैठे हुए हैं और मन बोले जा रहा है, बोले जा रहा है, बोले जा रहा है, तो फिर वही आदत पड़ जाएगी। यह सबसे मुश्किल बात होती है ध्यान योग की। यदि ध्यान योग में मन निरंतर बोले जा रहा है और हम उसको बोलने दिए जा रहे हैं, तो आगे चलकर वही आदत बन जाएगी। उसको तोड़ना बहुत ही कठिन है। फिर जिस समय पता चल गया मन बोल रहा है, उसी समय कोई युक्ति लगानी होगी, उसी समय कोई यत्न करना होगा, उसी समय उसको रोकना होगा। यदि उस समय हम इस विचार में बैठ गए कि जब देखते हैं ये कब चुप करेगा, या हम अपना मंत्र जपे जा रहे हैं या अपने ध्यान, अपने संकेंद्रण को बनाकर रखा हुआ है, तो वो मन बोलता रहेगा, बोलता रहेगा, बोलता रहेगा। इस बात का बोध मुझे तीन चार हजार घंटे गलत ध्यान लगाने के बाद हुआ कि यदि मेरा मन बोल रहा है और मैं ध्यान लगा रहा हूं, तो ऐसी कल्पना करना कि एक दिन ये अपने आप चुप कर जाएगा, मूर्खता है। नहीं करेगा, कभी नहीं। मुझे इसको उसी समय चुप कराना होगा। पहली बार कराऊंगा तो एक ही सेकंड के लिए करेगा शायद, दूसरी बार कराऊंगा हो सकता है पांच सेकंड के लिए कर जाए, तीसरी बार कराऊंगा दस सेकंड के लिए, चौथी, पांचवी, छठी, सातवीं, आठवीं, नौवीं, दसवीं बार कराऊंगा एक सेकंड के लिए भी नहीं करेगा। पर हिम्मत ना हारूंगा और ग्यारहवीं बार कराऊंगा तो हो सकता है दो सेकंड के लिए फिर कर जाए। तो शुरू में ऐसे चलता है जो ग्राफ है, फिर वो एक सीढ़ियों की तरह हो जाता है, एक स्टेबिलिटी आनी शुरू हो जाती है, फिर वो एक नाइस ट्रेजेक्टरी बन जाता है, स्मूथ।
And then you hit a plateau, फिर एक सैचुरेशन पॉइंट आता है, फिर उसके और ऊपर, फिर और ऊपर, और ऊपर। जिस प्रकार हर दशक में मनुष्यों को एक नई अकल प्राप्त होती है, मैंने देखा है। जब बीस का होता है तो एक अलग बुद्धि मिलती है, तीस का होगा तो अलग प्रकार की, चालीस का होगा उसका सोचने का ढंग थोड़ा बदल जाएगा, पचास का होगा और बदल जाएगा। ठीक उसी प्रकार हर एक हजार घंटे में मनुष्य को एक नया विपाश्य, नया इंसाइट मिलता है अपने ध्यान को परफेक्ट करने में। निश्चित शर्तिया तौर पर बोल सकता हूं, लगभग हर एक हजार घंटे में एक और गुत्थी सुलझती है जिससे आपको स्वयं के बारे में एक ऐसी चीज पता चलती है जो पहले नहीं पता थी। फिर जैसा कि बुद्ध ने कहा है, जो एक सत्य को जानता है, जो उस परम सत्य को जानता है, वो समस्त सत्य को जानता है। जब एक मूल विपाश्य की प्राप्ति होती है मनुष्य को, फिर अपने आप ध्यान कैसे लगाना है, ये रास्ता जो है एकदम खुल जाता है आपके लिए। ऐसा मेरा मानना ही नहीं, ऐसा मेरा जानना है। तो यही हमारा उत्तर है।